Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, जैसे जैसे समय बीता जा रहा है, आप जानते हैं कि हमारा विद्यालय खुलने वाला है और बच्चे आने वाले हैं। तो दोस्तों, क्वेश्चन ये बनता है कि आखिर बच्चे हमारे पास आएँगे एक मार्च से, तो हम क्या करेंगे? क्योंकि शासन ने इतने आदेश और इतनी चीज़ें उपलब्ध करा दी हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना है, ये बात क्लियर नहीं हो पा रही है। तो आइए दोस्तों, हम आपको यहाँ पर बताते हैं कि आखिर शून्य सप्ताह की जो संकल्पना की गई है, शून्य सप्ताह क्या है और हमें शून्य सप्ताह में क्या करना है। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि समृद्ध कार्यक्रम के तहत जो चीज़ें हैं वो तो एक अप्रैल से लागू होनी है, लेकिन मार्च में हम क्या करेंगे और मार्च की हमारी गतिविधियाँ कैसी होंगी, जबकि मार्च में हमारे पास पूरे बच्चे नहीं आएँगे। समय सारणी के अनुसार कभी किसी कक्षा के बच्चे आएँगे, कभी किसी कक्षा के बच्चे आएँगे। तो दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा कि आपको शून्य सप्ताह में क्या करना है। कक्षा एक से पाँच तक शून्य सप्ताह की कार्य योजना क्या हो, क्या होगी, पहले सप्ताह में हमें क्या-क्या कार्य करना है, आइए हम इस पर जो है विस्तार से चर्चा करते हैं। आप वीडियो पर बने रहिएगा, आपको सारी बातें मैं यहाँ पर क्लियर कर देना चाहता हूँ। दोस्तों देखिए, ये जो शून्य सप्ताह की संकल्पना एवं दैनिक कार्य योजना, यानी एक मार्च से बच्चे आपके पास कक्षा एक से पाँच तक के बच्चे जब आएंगे तो आप क्या करेंगे, इन बातों को आप यहाँ पर समझ लीजिए। आठ सप्ताह के इस भाषा शिक्षण योजना की शुरुआत के पहले स्कूल खुलते ही विद्यार्थियों के साथ एक सप्ताह तक परिचय एवं वार्म अप गतिविधियों पर कार्य किया जाएगा। इसे हमने शून्य सप्ताह का नाम दिया है। इस संदर्शिका के पाठ दो में, संदर्शिका यानी जो ध्यान समृद्धि कार्यक्रम के तहत आपको संदर्शिकाएं मिलेंगी उसकी बात हो रही है। इस संदर्शिका के पाठ दो में हमने इस पर बातचीत की है। इस पाठ में हम शून्य सप्ताह की दैनिक कार्य योजना पर चर्चा करेंगे कि आखिर शून्य सप्ताह में करना क्या है। इस सप्ताह में भी हमें 120 मिनट उपलब्ध होंगे, लेकिन हम इसे मौखिक भाषा विकास या डिकोडिंग कालांश में विभाजित नहीं कर रहे हैं। 120 मिनट उपलब्ध होंगे। दोस्तों, कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर आप तीन कालांश, कक्षा एक दो तीन, कक्षा एक दो तीन भाषा के लिए तीन कालांश की योजना बनाई गई है। कक्षा चार और पाँच के लिए दो कालांश की योजना बनाई गई है। लेकिन शून्य सप्ताह जो चलेगा वो कक्षा एक से पाँच तक सभी जो है कक्षाओं के लिए चलेगा। इसी के हिसाब से आपको सभी कक्षाओं के लिए कार्य करना है। पहले सप्ताह में आपको पहली बात तो बेसलाइन आकलन करना है। कक्षा एक को छोड़ने छोड़ करके बाकी दो तीन चार पाँच यानी चारों कक्षाओं का जो है बेसलाइन आकलन करना है। बेसलाइन आकलन कर, करने के बाद फिर उन्हें स्तरों में बांट देना है। ठीक है, उसकी बहुत सारी वीडियोज़ मैं डाल चुका हूँ, आपको बता भी चुका हूँ कैसे आप स्तर में बांटेंगे। तो आइए हम देखते हैं कि पहले शून्य सप्ताह में क्या आप करेंगे। ऐसा नहीं कि पहले ही दिन बच्चे बच्चे आए और पहले दिन आप आकलन करने लगे। आकलन जो है आप छठवें दिन करिएगा, सप्ताह के अंत में।
ठीक है, सप्ताह के अंत में कहने का मतलब आप 6 मार्च, अगर एक तारीख से खुल रहा है तो 6 मार्च को आप आकलन करिएगा, लेकिन 5 मार्च तक आपको क्या करना है तो यहाँ पर यही बातें बताई गई हैं। ओके, इस सप्ताह में भी हमें 120 मिनट उपलब्ध होंगे, लेकिन हम इसे मौखिक भाषा विकास या डिकोडिंग कालांश में विभाजित नहीं कर रहे हैं। इस सप्ताह में गतिविधियों को सीखने सिखाने के दृष्टिकोण से नहीं, बल्कि बच्चों को स्कूल से जोड़ने के उद्देश्य से करवाया जाएगा। यह गतिविधियों के स्वरूप एवं कठिनाई के स्तर में देखा जा सकता है। शून्य सप्ताह की दैनिक कार्ययोजना यहाँ पर दी गई है दोस्तों कि पहले दिन क्या करेंगे, दूसरे दिन, तीसरे दिन, चौथे दिन। जब पहले दिन बच्चा हमारे पास आएगा अर्थात एक मार्च को, तो क्या करेंगे, पहले परिचय सत्र। सबसे पहले बच्चों को अपना नाम, उनके परिवार में कौन-कौन है और उन्हें खाने में क्या पसंद है, यह बताने को कहें। इससे पहले आप अपने बारे में बच्चों को बताएँ। फिर आता है नंबर टू, कहानी। सभी बच्चों को एक गोलाकार में बैठाएँ एवं उन्हें स्थानीय भाषा में कोई कहानी पूरे हाव भाव के साथ सुनाएँ। आप आधारशिला क्रियान्वयन संदर्शिका कक्षा एक पृष्ठ संख्या 68 से दर्जी और हाथी कहानी भी सुना सकते हैं। कहानी सुनने के बाद आप इस कहानी पर बच्चों से थोड़ी बातचीत, कुछ साधारण और अनुभव वाले प्रश्न करें। उन्हें आप अपने मन से कोई भी चित्र बनाने को कह सकते हैं। चित्र बनाने के बाद इन पर आप बच्चों से अवश्य बात करें और जानने का प्रयास करें कि उन्होंने क्या और क्यों बनाया है। फिर आता है अगला पॉइंट, आता है मौखिक खेल गतिविधि। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, ये पहले दिन की कार्य योजना मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। मौखिक खेल गतिविधि, आधारशिला क्रियान्वयन संदर्शिका कक्षा एक पृष्ठ संख्या 69 से क्या क्या होता है गतिविधि कराएँ। नेक्स्ट है कविता। बच्चों को स्थानीय भाषा में कोई कविता पूरे हाव भाव के साथ सुनाएँ। फिर सभी बच्चों को आपके साथ साथ कविता गाने के लिए प्रोत्साहित करें। इसे कम से कम दो तीन बार करें। बच्चों को भी हाव भाव के साथ कविता गाने को कहें। फिर नेक्स्ट आता है चित्र चार्ट पर बातचीत। चित्र चार्ट परिवार पर कार्य किया जाएगा। बच्चों को एक गोले में बिठाएँ ताकि सभी को चित्र चार्ट दिखा सके। चित्र चार्ट पर बच्चों के साथ बातचीत करें और सबसे पहले उन्हें चित्र में क्या-क्या दिख रहा है उनके नाम बताने को कहें। बच्चे किसी भी भाषा में इन चीज़ों के नाम बता सकते हैं। फिर आप बच्चों से चित्र में क्या हो रहा है इस पर अनुमान लगाने को कहें। बच्चे शब्दों या अधूरे वाक्यों में अपनी बात बता सकते हैं।
सभी प्रतिक्रियाओं को सुनें और छोटे एवं सरल सवालों की मदद से चित्र के प्रति उनकी रुचि और उत्साह को बढ़ाएँ। ये तो पहले दिन की कार्य योजना है दोस्तों। अब आइए आपको दिखाते हैं दूसरे दिन की कार्य योजना। दूसरे दिन जब बच्चे आएँगे, चित्र चार्ट पर बातचीत, चित्र चार्ट सड़क पर कार्य किया जाएगा। पिछले दिन की तरह इस पर बातचीत करें। दोस्तों आप ध्यान दीजिएगा, कक्षा एक से पाँच तक की बात मैं कर रहा हूँ और आप कहेंगे तो चार्ट जो मिला है वो कक्षा एक दो तीन के लिए मिला है, लेकिन दोस्तों आप भी ले जा सकते हैं। कक्षा चार के अध्यापक, कक्षा पाँच के अध्यापक भी ले, ले, ले जा करके बच्चों को दिखा सकते हैं, उस पर चर्चा कर सकते हैं, क्योंकि बच्चे हमारे पास बहुत दिनों बाद आ रहे हैं तो उन्हें उस पर चर्चा आप कर सकते हैं। सारी सामग्री जो मिली हुई है भले ही किसी विशेष क्लास के लिए है, लेकिन आप वहाँ से ले, ले जा करके आप शिक्षण कार्य कर सकते हैं, फिर वहीं पर आप वापस कर, कर सकते हैं। फिर आता है कहानी। सभी बच्चों को एक गोलाकार में बिठाएँ, गोलाकार का मतलब वृत्ताकार में बैठाएँ एवं उन्हें सहज वन पाठ आठ शेरू कहानी को पढ़कर सुनाएँ। इससे पहले आप बच्चों को अपने अपने सहज की प्रतियों को निकालने को कहें और पाठ आठ में देखने के निर्देश दें। आप उन्हें सहज वन से पाठ आठ में दिए गए चित्रों को दिखाएँ और उन्हें अपनी पुस्तक के पन्नों को पलटते हुए पाठ आठ के चित्रों पर लाने को कहें। दोस्तों जो भी सामग्री मिली हुई है शासन की तरफ से, आपको कहीं भी जरूरत पड़े कक्षा एक से लेकर पाँच तक आप उन सामग्रियों का उपयोग कर सकते हैं। कोई आपको मना नहीं करेगा कि नहीं ये कक्षा एक दो के लिए है, ऐसा नहीं है। आप उनका उपयोग करिए, क्योंकि हर क्लास में बच्चे हैं, हर लेवल के बच्चे हो सकते हैं, इसलिए आप उन चीज़ों को ले जाइए और यूज कीजिए, प्रयोग कीजिए और उसके बाद ला करके वापस कर दीजिए। चित्रों के आधार पर कहानी में क्या हो रहा है इसका अनुमान आप उन्हें लगाने दें। बच्चों की प्रतिक्रियाओं को सही या गलत उत्तर में न बांटें तथा हर जवाब को कक्षा में स्थान दें। अब उन्हें किताब में से कहानी सुनाएँ, पाठ के शीर्षक पर उनका ध्यान दिलाएँ। कहानी सुनाने के बाद आप इस कहानी पर बच्चों से थोड़ी बातचीत करें और उन, उन्हें यह भी पूछ सकते हैं कि इस कहानी का कोई अन्य नाम, शीर्षक क्या हो सकता है। आखिर में उन्हें आप अपने मन से कोई भी चित्र बनाने को कहें और उस पर बातचीत करें। फिर मौखिक खेल गतिविधि में क्या है, आधारशिला क्रियान्वयन संदर्शिका कक्षा एक पृष्ठ संख्या उनहत्तर से ओला ओला बम का गोला गतिविधि कराएँ। फिर नेक्स्ट है कविता। पहले दिन की ही तरह इस दिन भी कविता पर कार्य किया जाएगा। आप अपने मन से कोई भी स्थानीय कविता ले सकते हैं, पिछले दिन की कविता को भी सम्मिलित करें। मोटर स्किल कौशल, बच्चों को पाँच से छः छोटे समूह में बांटें और उन्हें एक कागज़ या पेपर प्लेट में तीन या चार अलग-अलग अनाज दें, जैसे चावल, गेहूं, दाल, मटर, राजमा आदि। अब हर समूह को इनको अलग-अलग छांटने को कहें।
इससे बच्चों को एक दूसरे से बात करने के मौके के साथ साथ उन्हें एक समूह में कार्य करने का अनुभव भी होगा। तीसरा दिन परिचय। बच्चों को जोड़ों में बैठा बैठने को कहें और एक दूसरे को स्कूल में अब तक क्या अच्छा लगा इस पर बातचीत करने को कहें। इसका एक उदाहरण गतिविधि की शुरुआत में दें। इससे बच्चों को क्या क्या बातचीत करनी है इसकी थोड़ी समझ बनेगी। गतिविधि के अंत में पाँच से सात बच्चों को अपनी बातों को पूरी कक्षा के सामने साझा करने को कहें। आप भाषा या व्याकरण की दृष्टि से उनकी प्रतिक्रियाओं के ना आंकें और ना ही सुधार करें। फिर आता है कहानी। आधारशिला क्रियान्वयन संदर्शिका कक्षा एक पृष्ठ संख्या छाछठ से अड़सठ में से कोई भी कहानी ले सकते हैं। पूरे हाव भाव से कहानी सुनाने बाद बच्चों को इसी कहानी को अपने शब्दों में सुनाने को कहें। बच्चे उस तरह से कहानी नहीं सुना पाएँगे जैसे आपने उन्हें सुनाई हो, क्योंकि यह एक उच्च स्तर का कौशल है। बच्चे कुछ शब्दों में, अधूरे वाक्यों में और कहानी में अनेक तरह के बदलाव करते हुए कहानी सुनाएँगे। इसे कक्षा में जगह दें और सुधार करने से बचें। यहाँ उद्देश्य बच्चों को गतिविधि से जोड़ना, उनमें विश्वास पैदा करना तथा धीरे धीरे सीखने सिखाने की प्रक्रिया से जोड़ना है। फिर आगे बढ़ते हैं। तीसरा दिन है लेवलिंग प्रकार। बच्चों को अपनी कक्षा का अवलोकन करने को कहें और कक्षा में दिख रही चीज़ों के नाम बोलने को कहें। आप शुरुआत में बच्चों को एक दो उदाहरण दें। बच्चों द्वारा बोले जाने वाली चीज़ों को बोर्ड पर लिखें और फिर बच्चों को बोर्ड पर क्या लिखा है इसकी पहचान करने को कहें। इस सूची से कुछ चीज़ों के नाम को चार्ट पेपर पर बड़े बड़े अक्षरों में लिखें और उस चीज़ के ऊपर चिपका दें, जैसे दीवार, बोर्ड, कुर्सी, घड़ी, दरवाज़ा, खिड़की, टेबल आदि। अगले दो तीन सप्ताहों में बच्चों को चार्ट पेपर पर लिखे नामों को देखकर पढ़ने के मौके दें एवं अभ्यास कराएँ। फिर कविता है, बच्चों को सहज वन से पार्ट वन की कविता रेलगाड़ी को पूरे हाव भाव के साथ सुनाएँ। फिर सभी बच्चों को आपके साथ साथ कविता गाने के लिए प्रोत्साहित करें। इसे कम से कम दो तीन बार करें। बच्चों को भी हाव भाव के साथ कविता गाने को कहें। पिछली कविताओं को भी शामिल करें और बच्चों के साथ गाएँ। फिर आता है मोटर स्किल कौशल में बच्चों को पाँच से छः छोटे समूह में बांटें और उन्हें एक कागज़ या पेपर प्लेट में अलग अलग रंग के फूलों, पंखुड़ियों को दें। अब बच्चों को इन फूलों, पंखुड़ियों को रंगों के आधार पर विभाजित करने को कहें। फिर आता है अनुभव पर चर्चा। बच्चों को छोटे छोटे समूहों में बैठने को कहें। चौथा दिन है बच्चों को छोटे छोटे समूहों में बैठने को कहें और उन्हें अपने पसंदीदा त्योहारों, त्यौहार के बारे में कुछ बात करने को कहें। इसका एक उदाहरण गतिविधि की शुरुआत में दें। इससे बच्चों को क्या क्या बातचीत करनी है इसकी थोड़ी समझ बनेगी। गतिविधि के अंत में पाँच से सात बच्चों को अपनी बातों को पूरी कक्षा के सामने साझा करने को कहें। ध्यान रखें कि अलग अलग दिन अलग अलग बच्चों को कक्षा के सामने अपनी बातों को रखने का अवसर मिले। आप भाषा या व्याकरण की दृष्टि से उनकी प्रतिक्रियाओं को ना आंकें और ना ही सुधार करें। फिर आता है कहानी सहजवन पाठ दस रीता की गुड़िया पर। पिछले दिन के तरह ही कार्य करें और प्रिंट से परिचय पर कार्य। बच्चों को बारी बारी से अपने नामों को बोलने को कहें और आप उनके नामों को बोर्ड पर लिखें। फिर बच्चों को बोर्ड पर क्या लिखा है इसकी पहचान करने को कहें। अगर बच्चे अपने नामों को बोर्ड से पहचान कर बताने में गलती करें तो उनका सुधार करें।
अब इन नामों को चार्ट पेपर पर बड़े बड़े अक्षरों में लिखें और कक्षा की किसी दीवार पर चिपका दें। इस चार्ट को बच्चों की नज़र के स्तर पर रखें ताकि उनकी नज़र अपने नामों पर पड़ती रहे। अगले दो तीन सप्ताहों में बच्चों को अपने नामों को चार्ट पेपर से देखने, पढ़ने के मौके दें एवं अभ्यास कराएँ। फिर आता है कविता। आधारशिला क्रियान्वयन संदर्शिका एक पृष्ठ संख्या बासठ से पैंसठ से कोई भी कविता बच्चों को पूरे हाव भाव के साथ सुनाएँ। इस पर वैसे ही कार्य करें जैसे आपने पिछले दिन किया था। मोटर स्किल कौशल में बोर्ड पर कुछ आकृतियाँ बनाएँ जैसे गोला, त्रिभुज, आयत, वर्ग, शंकु, अंडाकृत आदि और बच्चों को इन्हें देखकर एक पेपर में बनाने और रंग भरने को कहें। पेपर के ऊपर वाले हिस्से में बच्चों को अपने नाम लिखने को कहें। बच्चे अपना नाम सही से नहीं लिख पाएँगे, यह मुमकिन मुमकिन है, परंतु बच्चों ने जैसे भी लिखा है वह अभी के लिए ठीक है। अब बच्चों की इस कार्य को कक्षा के किसी एक दीवार पर चिपका दें। फिर आता है अनुभव पर चर्चा। अगला पांचवा दिन है। बच्चों को छोटे छोटे समूहों में बैठने को कहें और उन्हें अपने पसंदीदा खेल के बारे में कुछ बात करने को कहें। इस गतिविधि को पिछले दिन के अनुभव पर चर्चा की तरह कराएँ। फिर कहानी, आधारशिला, क्रियान्वयन संदर्शिका कक्षा एक, पृष्ठ संख्या छाछठ से अड़सठ में से कोई भी कहानी ले सकते हैं। इस पर पिछले दिनों की तरह ही कार्य करें। लेबलिंग एवं प्रिंट से परिचय पर कार्य कक्षा में अभी तक कराए गए लेबलिंग एवं प्रिंट से परिचय पर अभ्यास कराएँ। कविता, आधारशिला, क्रियान्वयन संदर्शिका कक्षा एक, पृष्ठ संख्या बासठ से पैंसठ में से कोई भी कविता बच्चों को पूरे हाव भाव के साथ सुनाएँ। इस पर वैसे ही कार्य करें जैसे आपने पिछले दिनों में किया है। फिर आता है मोटर स्किल कौशल। बोर्ड पर कुछ नए चित्र सामान्य बनाएँ जैसे आम, इमली, सेब, बल्ला, गेंद, फूल, चूहा आदि, और इन चित्रों के नीचे इनका नाम भी लिखें। इन चित्रों की बनावट को सरल रखें ताकि बच्चों के लिए आसानी हो। बच्चों को इन्हें देखकर एक पेपर में बनाने, इनके नाम लिखने और रंग भरने को कहें। पेपर के ऊपर वाले हिस्से में बच्चों को अपने नाम लिखने को कहें। अब बच्चों की इस कार्य को कक्षा के किसी एक दीवार पर चिपका दें। फिर छठवां दिन है अनुभव पर चर्चा। बच्चों को छोटे छोटे समूहों में बैठने को कहें और उन्होंने घर से स्कूल की तरफ आते समय क्या क्या देखा या क्या क्या देखते हैं, इस पर कुछ बातें करने को कहें। इस गतिविधि को पिछले दिन के अनुभव पर चर्चा की तरह कराएँ। फिर आता है कहानी, आधारशिला क्रियान्वयन संदर्शिका कक्षा एक, पृष्ठ संख्या छाछठ से अड़सठ में से कोई भी कहानी ले सकते हैं। इस पर पिछले दिनों की तरह ही कार्य करें। लेबलिंग पर कार्य कक्षा में अभी तक कराए गए लेबलिंग के कार्य का अभ्यास कराएँ। कविता, आधारशिला क्रियान्वयन संदर्शिका कक्षा एक, पृष्ठ संख्या बासठ से पैंसठ में से कोई भी कविता बच्चों को पूरे हाव भाव के साथ सुनाएँ। इस पर वैसे ही कार्य करें जैसे आपने पिछले दिनों में किया है। फिर मोटर स्किल कौशल, बोर्ड पर कुछ नए चित्र सामान बनाएँ जैसे किताब, पेन, टेबल, बोतल, तारा, पहाड़ आदि। इन चित्रों के नीचे इनका नाम भी लिखें। इन चित्रों की बनावट को सरल रखें ताकि बच्चों के लिए आसानी हो। बच्चों को इन्हें देखकर एक पेपर में बनाने, इनके नाम लिखने और रंग भरने को कहें। पेपर के ऊपर वाले हिस्से में बच्चों को अपने नाम लिखने को कहें। अब बच्चों के इस कार्य को कक्षा के किसी एक दीवार पर चिपका दें।
तो दोस्तों, ये शून्य सप्ताह की कार्य योजना है, लेकिन एक बात आपको ध्यान में रखना है कि इसी सप्ताह में आपको बेसलाइन आकलन भी करना है, ठीक है। तो कक्षा एक के बच्चों के लिए तो ठीक है, ये चलता रहेगा, उनका आकलन नहीं करना है, लेकिन इसी में आपको समय निकालना है और बच्चों का एक जो है दो से लेकर पाँच तक बेसलाइन आकलन कर लेना है और उनके समूह भी डिसाइड कर लेना है। लेकिन दोस्तों, ये बा, इस बात का आपको ध्यान रहे कि बच्चों को यह नहीं पता चलना चाहिए कि वो किस समूह में है, क्या है, ये सीक्रेट है, ये आपको पता होना चाहिए। बच्चों को जब आप बता देंगे कि हाँ तुम कमज़ोर हो, तुम स्तर वन में हो, तुम तेज हो, स्तर टू में हो, तो बच्चों के अंदर हीन भावना जन्म ले लेगी। इसलिए आप इस बात को अपने तक सीमित रखिएगा और समूह निर्धारण की प्रक्रिया आपको करना है। बच्चों को इस बारे में कुछ भी नहीं बताना है कि कौन तेज है, कौन कैसा है। आप अपने मन से ये करने के बाद ये आपका जो है पहले सप्ताह शून्य सप्ताह की कार्य योजना है। जब शून्य सप्ताह खत्म हो जाएगा उसके बाद सप्ताह एक आएगा। सप्ताह एक के हिसाब से फिर जो है आपका समृद्धि कार्यक्रम में जो योजना दी गई है उसके तहत आपको बच्चों पर कार्य करना है। जब भी बच्चे हफ्ते में एक दिन आएंगे, दो दिन आएंगे, उसी प्रकार से आप काम करते रहिए। और जब एक अप्रैल हो जाएगा तो यह पूरी तरह से लागू हो जाएगा और आप पूरे जो है फुल स्विंग यानी पूरे जोर शोर से जो है इस योजना को लागू करिएगा। तो आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो समझ में आई होगी, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और हो सके तो इसे दूसरे मित्रों को शेयर भी कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की कन्फ्यूजन दूर हो सके। तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।